नमस्कार दोस्तों, Russia की जो एक सबसे बड़ी डिमांड थी कि जो Ukraine है वो NATO का पार्ट नहीं होना चाहिए, तो फाइनली आप देख सकते हो यहां पर जो Ukraine के राष्ट्रपति हैं ज़ेलेंस्की, उन्होंने कहा है कि Ukraine NATO का पार्ट नहीं बनेगा अभी के लिए। तो ये एक बहुत बड़ा कदम है आप कह सकते हो, जिसकी वजह से आगे चलकर हो सकता है कि यहां पर जो युद्ध है वो थोड़ा थम जाए। और फर्दर जो कई सारे डिमांड्स रखे गए थे Russia के द्वारा, उसके ऊपर भी कॉम्प्रोमाइज करेगा Ukraine, ऐसा उनके राष्ट्रपति का कहना है। ये आप देख पाओगे, in nod to Russia, Ukraine says no longer insisting on NATO membership. तो काफी बड़ी बात है, इसको डिटेल से समझेंगे और यहां पर एक एक करके मैं आपको बताऊंगा कि जो जो डिमांड था उसको लेकर इस समय Ukraine का क्या कदम है। काफी कुछ जानने को इस वीडियो में, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, कोई भी कोर्स अगर आप परचेस करते हैं StudyIQ पर, चाहे यूपीएससी, जुडिशरी, बैंकिंग कुछ भी हो, simply use the code Ankit thirty three, क्योंकि इसके माध्यम से आपको मैक्सिमम जो 33% का डिस्काउंट है वो मिलेगा। इसके अलावा स्टॉक मार्केट के भी कोर्सेज लॉन्च हो चुके हैं। साथ ही साथ अगर आप कोई भी एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, मैं वहां पर कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो लगातार अपडेट करता रहता हूं। चलिए यहां पर सबसे पहले हम देखेंगे अभी एग्जैक्टली क्या हुआ है। देखिए, जो Ukraine के प्रेसिडेंट हैं वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की, उनका एक बयान आया है एबीसी न्यूज को। एबीसी न्यूज को कुछ इंटरव्यू वगैरह उन्होंने दिया है, कुछ सवाल पूछे गए थे और उसमें यहां पर कई सारी बातें उन्होंने कही हैं। सबसे पहला उनका कहना है कि Ukraine जो है they are no longer pressing for NATO membership. यहां पर Ukraine जो है NATO membership के लिए अप्लाई नहीं कर रहा है, जो कि Russia की सबसे बड़ी डिमांड थी। सिर्फ यही नहीं, इसके अलावा और भी कई सारे जो डिमांड्स थे, जैसे कि जो दो रीजन है आपके डोनेस्क और लुहांस्क, उन दोनों पर भी क्या स्टेटस होगा, क्या वो इंडिपेंडेंट माने जाएंगे, उसका क्या होगा, उसको लेकर भी वो लोग कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार हैं। क्योंकि आपको याद होगा फरवरी 24 को जब ये पूरा युद्ध स्टार्ट हुआ था, Russia ने इन्वेड करना स्टार्ट किया था Ukraine के अंदर, उसके जस्ट पहले एक दिन पहले आपको याद होगा ये जो दो रीजन है यहां पर इनको इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया था Russia ने। तो चलिए इसको हम डिटेल से समझें कि यहां पर ज़ेलेंस्की का क्या क्या कहना है। लेकिन सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि Russia की वो चार डिमांड कौन से हैं जिसको लेकर Russia कह रहा है कि अगर ये मान लिए जाते हैं तो युद्ध अभी तुरंत स्टॉप हो सकता है। सबसे पहला है कि Ukraine जो है वो अपना मिलिट्री एक्शंस को छोड़ दे, मतलब कि यहां पर Russia चाहता है कि Ukraine पूरी तरह से डीमिलिटराइज हो जाए, यहां पर Ukraine के पास कोई हथियार ना हो, मतलब कि वो एक न्यूट्रल कंट्री टाइप का बन के रहे, यहां पर उसके पास किसी प्रकार का जो मिलिट्री पावर है वो नहीं होना चाहिए। जो वेस्टर्न कंट्रीज से जो सहायता मिलती रहती है इसको हथियारों की, वो यहां पर नहीं मिलनी चाहिए। ये यहां पर Russia चाह रहा है, एक ये डिमांड है। दूसरा डिमांड ये है न्यूट्रलिटी की, मतलब कि जो Ukraine है वो एक ऐसा देश है जहां पर जिसकी काफी बड़ी बॉर्डर Russia के साथ जुड़ती है, तो यहां पर Russia ये चाहता है कि उसके कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव किया जाए और ये एक न्यूट्रल स्टेट के तौर पर रहे, मतलब कि ना तो वो NATO में जाएगा ना तो Russia के किसी ब्लॉक में जाएगा, एक न्यूट्रल कंट्री बन के रहेगा, ये Russia यहां पर चाहता है। तीसरा जो डिमांड है वो ये है कि जो क्राइमिया 2014 में यहां पर एनेक्स किया गया था Russia के द्वारा, उसको Russia का पार्ट डिक्लेयर करे खुद Ukraine. तो Ukraine इस बात को मान ले कि 2014 से जो एरिया है क्राइमिया वो Russia का ही पार्ट है। और चौथा और आखिरी जो कि सबसे लेटेस्ट है, डोनेस्क और लुहांस्क, ये जो दो रीजन है ये इंडिपेंडेंट स्टेट्स के तौर पर डिक्लेयर होने चाहिए। तो ये चार जो डिमांड है उसको लेकर एक एक करके क्या बोला है ज़ेलेंस्की ने। सबसे पहला NATO को ज्वाइन करने का। देखो यहां पर एबीसी न्यूज को यहां पर ज़ेलेंस्की ने कह दिया है कि हमारा अब कोई प्लान नहीं है NATO को ज्वाइन ज्वाइन करने का। और इसका मेन कारण यह भी अगर आप देखोगे ना तो ज़ेलेंस्की ने एक्नॉलेज किया है कि NATO खुद यहां पर अभी रेडी नहीं है हमें एक्सेप्ट करने के लिए, क्योंकि आपको पता ही है NATO में अगर आप एक बार ज्वाइन कर लिए और कोई भी देश अगर आपके ऊपर आक्रमण करता है, मतलब कि वो बाकी के जो थर्टी कंट्रीज हैं उनके ऊपर भी आक्रमण जो है वो माना जाएगा। तो अभी के लिए NATO किसी प्रकार से प्लानिंग नहीं कर रहा है कि इसको हम शामिल करें, और इसीलिए कहीं ना कहीं Ukraine ने भी अब इस बात को मान लिया है कि वो NATO को ज्वाइन नहीं करेगा। फर्दर आप देख सकते हो ज़ेलेंस्की का यही कहना है कि हम यहां पर ऐसा नहीं है कि अगर हम NATO को नहीं ज्वाइन कर रहे हैं, Russia की ये डिमांड मान रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि हम सारी बात जो है, जो डिमांड है वो मानने के लिए तैयार हैं। यहां पर जो भी पीस टॉक वगैरह होनी है वो दोनों के सहमति से ही होगा। अब हम आते हैं दूसरे यहां पर जो डिमांड, that is Crimea को लेकर। क्रीमिया मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये जो ब्लैक सी में आप देख रहे हो यहां पर, तो इसको 2014 में अनेक्स किया गया था Russia के द्वारा। और उसके बाद से ही अगर आप देखोगे ना तो Russia ने काफी पुश किया है इंटरनेशनली ताकि ज्यादा से ज्यादा देश इसको रिकॉग्नाइज करें। लेकिन अभी आप देखिए तो बहुत कम ऐसे देश हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं नॉर्थ कोरिया हो गया या फिर सीरिया हो गया, यही कुछ ऐसे चुनिंदा देश आपको देखने को मिलेंगे जो कि Russia के सपोर्ट में है और क्रीमिया को यहां पर Russia का पार्ट मानते हैं। लेकिन यहां पर Russia एश्योरेंस आता है कि ये सब लोग इसको अब बात को माने। तो यहां पर हो सकता है कि मे बी, क्योंकि अगर आप क्रीमिया के जो हेड हैं उनका भी यही कहना है कि आज नहीं तो कल सभी देशों को मानना ही पड़ेगा। ऑलरेडी सात साल गुजर चुके हैं जब से क्रीमिया Russia के अंडर ही है, तो एक प्रकार से मे भी हो सकता है कि Ukraine जो है वो पूरे युद्ध को अब रोकने के लिए, खत्म करने के लिए ये बात को मान ले और क्रीमिया जो है वो कह दे कि चलो ये Russia का ही पार्ट है, ठीक है, मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है ये। फिर दूसरा, क्योंकि ये सॉफ्ट स्टैंड लिया जा रहा है अब ज़ेलेंस्की के द्वारा। तीसरा जो रीजन है that is Donbas region. Donbas region, ये जो दो रीजन आप देख रहे हो ना यहाँ पर, लुहांस्क और डोनेस्क, इसको डोनबास रीजन कहते हैं। तो इसको ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया था इंडिपेंडेंट स्टेट। तो Russia चाहता है कि ये ये अलग इंडिपेंडेंट स्टेट के तौर पर है। और इसका मेन कारण ये भी है कि यहाँ पर ज्यादातर जो लोग अगर आप देखोगे ना तो वहां पर रशियन सेपरेटिस्ट रहते हैं, मतलब वो Russia को सपोर्ट करते हैं। तो Ukraine को ये बात ऑलरेडी पता है कि यहाँ पर जो लोग रह रहे हैं वो ऑलरेडी विरोध कर रहे हैं Ukraine का, और पिछले सात साल से ऑलरेडी काफी ज्यादा यहाँ पर हिंसा हो चुकी है। मतलब जो क्रीमिया वाला पूरा एपिसोड हुआ था 2014 से, तो ऑलरेडी यहाँ पर हमेशा आपको कुछ ना कुछ कई मतलब 1500 लोग, 2000 लोग, इतनी बड़ी संख्या में लोग मारे गए हैं। ऐसा यहाँ पर 15,000 भी बताया जाता है कि यहाँ पर पूरे फाइट जो पूरा Ukraine पिछले सात साल में चला है फाइट, उसकी वजह से मारे गए हैं। तो यहां पर बेसिकली अगर आप देखोगे ना, जो ज़ेलेंस्की है उनका कहना है कि Russia का ये जो डिमांड है कि ये जो दो रीजन है इसको इंडिपेंडेंट डिक्लेयर किया जाए, ये इतना आसान नहीं है। ऑल्दो अगर आप देखिए तो यहां पर काफी सॉफ्ट स्टैंड लिया जा रहा है। मतलब ज़ेलेंस्की ये नहीं कह रहे हैं कि ये रश ये Ukraine का ही पूरी तरह से पार्ट है, उनका कहना है कि ये जो डिमांड है उस पर हमें विचार करना होगा, ये इतना आसान नहीं होगा इसको इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करना, क्योंकि अल्टीमेटली एज अ प्रेसिडेंट उनको सोचना होगा कि वहां पर जो लोग हैं उनका आगे जीवन कैसा रहेगा, किस तरह से चीजें चलेंगी। तो उसको लेकर ज़ेलेंस्की थोड़ा सा सॉफ्ट स्टैंड ले रहे हैं। वो ये नहीं कह रहे हैं कि हम इसको इंडिपेंडेंट डिक्लेयर करेंगे, लेकिन वो कॉम्प्रोमाइज कहीं ना कहीं बातचीत करने के लिए तैयार हैं पुतिन से इन सभी मुद्दों पर। और आखिरी जो मुद्दा है डीमिलिटराइजेशन, मैंने आपको बताया, जो Russia ये कह रहा है कि मिलिट्री पूरी तरह से खत्म हो जानी चाहिए Ukraine की। तो ये जो डिमांड अगर आप देखोगे ना तो ये बहुत मुश्किल डिमांड लगता है। मुझे तो नहीं लगता कि Ukraine इस बात को मानेगा, और मे भी मान, क्योंकि आप समझिए आज के डेट में अगर Russia ने हमला किया Ukraine के ऊपर और पिछले दो हफ्ते से उसको रोकने में कामयाब रही है काफ़ी हद तक Ukraine की जो सेना है, जिस प्रकार से अगर हम नंबर्स की बात करें तो उसके बाद भी कामयाब रही है उसको रोकने के लिए। तो उसका मेन कारण यह है कि उसका मिलिट्री कहीं ना कहीं उन्होंने अपने आप को इंप्रूव करने की कोशिश की है, NATO के देशों से कई सारी मदद मिली है। तो ये जो मदद है, ये सारी चीज़ें हैं, इसको शायद Ukraine नहीं मानेगा, ठीक है, क्योंकि अभी भी जैसे पोलैंड हो गया, वहां पर अगर कोई हथियार सप्लाई करते हैं Ukraine को तो Ukraine को कुछ हद तक मदद होती है। तो यहां पर अब देखना होगा कि क्या होता है। मे भी हो सकता है शायद तीन जो डिमांड है वो Russia की कुछ हद तक मानी जाए, दो डिमांड मानी जाए, एक पर दोनों लोग कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज करें, और जो डीमिलिटराइजेशन वाला है वो शायद Ukraine ना माने। तो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज तो अल्टीमेटली यहां पर आना पड़ेगा और युद्ध को रोकना ही पड़ेगा। और इस सभी को लेकर आपको पता है यहां पर कई राउंड्स ऑफ टॉक चल रही हैं, जैसे कि ऑलरेडी दो राउंड ऑफ टॉक हो चुका था और कल यहां पर जो तीसरा राउंड है पीस टॉक का वो दोनों देशों के बीच में खत्म हुआ। और ये बेसिकली मैं आपको बताऊं तो बेलारूस के जो ब्रेस्ट रीजन है, ये आप देखोगे ना यहाँ पर, ये Ukraine के ऊपर जो बेलारूस है इसका जो राजधानी है मिन्स्क, ये तो सेंटर में हो गया, लेकिन इसके वेस्टर्न साइड में ये जो रीजन है ब्रेस्ट, ठीक है, यहाँ पर ये पूरा पीस टॉक आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो Ukraine के नेगोशिएटर्स हैं उन्होंने अश्योरेंस दिया Russia को जहां जहां पर भी ह्यूमैनिटेरियन कॉरिडोर जो ओपन किया जा रहा है उसको हम अलाउ करेंगे, वहां पर मिलिट्री एक्शंस नहीं किया जाएगा। इसके अलावा जो Russia की तरफ से जो चीफ नेगोशिएटर थे वो थोड़ा सा डिसअपॉइंट थे, क्योंकि उनका ये कहना था कि अभी तक जो भी टॉक्स चला है दोनों देशों के बीच में, और यहाँ पर Ukraine को एक प्रकार से कुछ चीज़ों का जो प्रोटोकॉल है उसको साइन करना था, वो Ukraine ने अभी तक नहीं किया है। और दोनों देश फाइनली एग्री किए हैं कि जो नेगोशिएशंस हैं उसको आगे लेकर वो बढ़ाएंगे। तो देखते हैं आगे क्या होता है। यहाँ पर ज़ेलेंस्की ने तो एक तरह से हिंट दे दिया है काफी हद तक, और जो सबसे बड़ा डिमांड था NATO को नहीं ज्वाइन करेंगे। और मेरे, मुझे लगता है कि शायद ये पहले ही इस बात को अगर मान लिया जाता था तो आज इतने जो मासूमों की जान गई है शायद नहीं जाती। अब जो भी है यहाँ पर Russia ने भी किया, गलत किया, इन्वेजन किया, लेकिन अल्टीमेटली क्या हो रहा है यहाँ पर, जो एक, एक देश था यूरोप का, इतना बड़ा एक देश जो है वो यहाँ पर पूरी तरह से आज के हालात ऐसा लगता है कि सीरिया और अफगानिस्तान जैसे हो गए। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, यहाँ पर आप क्या बता सकते हो, मैंने मैप वगैरह कई बार डिस्कस किया है। यहाँ पर ब्लैक सी में कौन-कौन से देश हैं जो उसको एनसर्कल करते हैं, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ पाएंगे। साथ ही साथ जैसे मैंने आपको बताया, कोई भी कोर्स अगर आप लेते हैं, simply use this code and you will get maximum discount. I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you.